हाई बॉर्स एंड गल्स युनिवर्सल अंकल में आज फिर से आपका स्वागत है और आज हम लोग बहुत अच्छे महत्पूर्ण दुश्य पे बात करने वाले हैं तो चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना और बैल आइकोन का बटन जरूर द सबसे पूरा दिन है तो अच्छा दिन लोग बात चुकी संडे चुटी रहती है तो उसके ओपर है और आज हम इस महत्पूर्ण विश्य पे बात करने वाले हैं कि यह कपसे लागू हुआ कैसे अंग्रेजों ने माना या भारत सरकार क्या कर रही है इसके लिए हमारे पास सब कुछ राजचानों के वीडियो को पूरा देखना लंबा नहीं है तो हमारे साथ मोजी उदर राकेश जी सोगा नहीं था राकेश जी ये संडे की क्या लीला आपने देश में क्या चल रही कैसे लागू हुआ क्या था अंग्रेजु के जमाने में जब साथ दिन काम कराया जाता था और चुट्टी नहीं रखी जाती थी तब नाराण मेगाजी लाखंडे ने 1881 के अंदर एक अंग्रेजु को प्रस्ताव रखा और जब उन्होंने प्रस्ताव नहीं माना तो नो साल संगर्ष करने के बाद उन को सब कुछ दिया उस समाज के समाजिक सरोकारों पर परिचर्चा हो उसमें सुदार हो उसमें समश्चाओं कर निधान हो तो आप यूं कहना जा रहा है कि बदब अंग्रेज जैना हिंदुस्तान के लोगों को लेबर समझते थे और वो बहुत तेजी से सुपूरे 24 गंटे काम कराते हैं सातों दिन काम कराते हैं चुट्टी का को मौका ही नहीं मिलता तो समाज की लोगों ने यह समझा कि अगर इस तरह से पिस जाएंगे आपसे बात करने के लिए तयार नहीं है हम घर-परिवार के बारे में कब सोचेंगे तो उस समय रोकंडे साब ने उट 181 में यह मांग रखी आंदोलन रखा और अखीर 8 साल के संगश के बाद इसे मांग बाने गई तो तब से समाजिक सारोकार लाग हुए तो उसके बारे में आप जो नया यूथ है रागेश जी जो आज की तारीक में 2022 में जी रहा है वो संडे का कैसे उप्यों करता है आप लोग सम हो जाते हैं कि कल संडे है और आवकाश है मुझे कल का आनंद लेना है मगर धीरे धीरे जैसे हम टेकनिकल यूप में टीवी और मोबाइल की दुनिया में आए तो हम उस चीज का वास्तमिक्ता थी उससे बटक गए और हमने संडे का जो सदुपयोग करना था कि हम लोग आप भाज को बहुत सारी परेशाई ह्यों के समना करना शोट रा है तो संडे हमारे लिए सबसे बैस्त में हमारि बॉडीमें हमारे शरीर में मस्तित में हर तरीगे से शारह एक समाग है कि संडे का वाकाश बिलकुल दिमाग में समा गया है कि संडे इज हॉलिक्त मतलब आप ये बताना चाह रहे हैं कि जब हमारे दिमाग में संडे को होलेडे स्विकार कर लिया इसका मतलब हर व्यक्ति अपने अपने हिसाब से इसको निकालता है कोई सोचता है कि संडे मतलब मां सोता रहूंगा कोई सोचता संडे मतलब मुझे कुछ करना ही नहीं है कोई सोचता संडे मत जब समाजिक सरोकार नहीं आते हैं और आप जोगों से रिलेशन कब बनेंगे कभी आपके पर पीडा आई जैसे आपके कोई गाड़ी एक्सिडेंट होई या आपको बिमार हुए आप चाहते हैं तो होगी विश्यदार आपके पास में आके आपको संभाले आप अंकल को फोन करते हो पापा के दोस्त को फोन करते हो या खुद अपने दोस्त को फोन करते हो वो आपके पास है चक्की आप उसे मिलने चुलने चाते नहीं है आपको संडे दे रखा है संगर्षों के बाद, आठ सालों के संगर्ष के बाद वे संडे का अवकाश मिला है कम से कम इसको नौकरी मेना सही रिलेशन बनाने हैं और डवलप करें समाज के लिए काम करें उस दिन लोगों से मिले चुले ये बहुत है पिछले 500 सालों का इतियास है अगर देश में किसी भी परिकार का कोई प्रभावी परिवरतन हुआ है तो वो सिर्फ यूओं ने, यूओं ने, यूओं ने किया है और अब अगर यूओं आए बटक कर सही रास्ते पे आए तो 365 दिन में केवल 52 सब्ता होते हैं और 52 सब्ता में 2 गंटे केवल श्रमदान को दे जिस रास्त ने हमको सब दिया है उस रास्त को, उस समाज को 2 गंटे यानि कि 104 गंटे कभी-कभी गंटे चोड़ करके और 52 गंटे में हर वीक रविवार को सामाजिक सरोकार से समन्दित अपने लोगों के साथ परीचर्चा करें उनको आमंत्रित करें और जब एक ही समश्या के बहुत सारे लोग जब मिलेंगे तो समश्या को समादान होगा और आपको एक जीने की सुलब और अच्छी राहत का रास्ता मिलेगा तो राकेश जी ये समझाना चाह रहे हैं कि आपके पास में जो संडे आ रहा है उसमें एक पूरे तीन के चोविस घंटों में किवल दो घंटे आप शंदान करें आप कुछ न कुछ काम करें और उसके बाद में आप लोगों के समों से जोड़ पाएंगे जैहें बंदे मातर